Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, IFB front load and top load washing machine में जो Error कोड आते हैं, तो हमने क्या किया, इन दोनों washing machine जो IFB की front load and top load washing machine होती है उनमें जो Error कोड आते हैं तो हमने उनका सॉल्यूशन दिया है। तो अभी इस समय आपके मेन स्क्रीन पे जो भी Error कोड्स हो रहे हैं, तो हमने क्या किया, इनमें एक फिक्स सॉल्यूशन बताया, जो फॉल्ट होता है उसी से रिलेटेड हमने उसको सॉल्यूशन आपको दिया है। तो आपको क्या करना है, बस वीडियो को स्किप नहीं करना है, आप वीडियो पूरा वॉच करें। अगर वीडियो आप पूरा वॉच करेंगे तो आपके सामने अगर कोई भी Error कोड आ रहा है तो उस समय क्या है, आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा और आप तीन से चार मिनट के अंदर उस फॉल्ट को आराम से ट्रेस कर सकते हैं। अगर आपको Error कोड पता हुआ है, जाहिर सी बात है दो से तीन मिनट लगेंगे और आप फॉल्ट को ट्रेस करके अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं start. IFB front load washing machine में Error कोड E वन अगर शो होता है तो वहाँ पे क्या है, आपको वोल्टेज सबसे पहले चेकआउट करना है कि वोल्टेज दो सौ बीस से दो सौ तीस तक वोल्टेज वहाँ पे मिलना चाहिए, ठीक है। ये एसी वोल्टेज है, आपको ध्यान रखना है। वहाँ पे आप मल्टीमीटर लें और मीटर से चेकआउट करें कि वहाँ पे प्रॉपर तरीके से वोल्टेज मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। यहाँ पे क्या है, अगर ये वोल्टेज कम होंगे तो इस वजह से वहाँ पे क्या है, जो IFB की front load washing machine, ध्यान रखना है फ्रंट लोड, ठीक है, तो वहाँ पे क्या है ई वन का Error कोड शो होगा। या फिर ऐसा होता है कभी कभी कि washing machine चलती रहती है और स्टार्टिंग में ठीक रहता है, बट बीच में क्या है अप डाउन होते हैं वोल्टेज, तब ये Error कोड शो होता है, तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error कोड है IFB front load washing machine में अगर Error code D P E R आ रहा है, ठीक है, डी पी ई आर, ये front load washing machine में आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि जो मैं फ्रंट लोड या फिर top load washing machine में अगर मैं Error कोड बताऊंगा तो वहाँ पे पिक पे लिखा है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, अगर आपकी front load washing machine वहाँ पे D P E R error code show हो रहा है तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपने ड्रेन जो कॉक होती है वहाँ पे देख लेना कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी होगी, क्योंकि यहाँ से क्या है वाटर अगर ड्रेन नहीं होगा, जो पानी नहीं निकलेगा वहाँ पे, जब स्पिन मोड पे जाती है तो वहाँ पे क्या है उससे पहले पानी मतलब आउट होता है, तब उसके बाद स्पिन मोड पे मतलब मशीन चलती है। तो आपको क्या है वहाँ पे सबसे पहले ड्रेन कॉक देखना है कि वहाँ पे जो ड्रेन कॉक है वहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्टी नहीं, गंदगी तो नहीं होगी, गंदगी होती है इस वजह से भी वहाँ से पानी आउट नहीं होता है। अगर वहाँ पे ये सब चीज़ ठीक है तो आपको ड्रेन मोटर चेकआउट कर लेनी है, ठीक है, जो अपनी तरफ खींचती है ड्रेन मोटर जो होती है, ठीक है। तो आपको जो मतलब मोटर खींचती है तो क्या है वो खींचेगी, उसके बाद क्या है अगर वो काम नहीं करेगी तो इस कंडीशन में वो फॉल्टी होगी और इसी वजह से आपका ड्रेन मतलब पानी जो है ड्रेन नहीं होगा, तो ये Error कोड होगा डी पी ई आर, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ चेक कर लेना। अगर आपकी ड्रेन मोटर भी ठीक है और प्लस आपका जो कॉक है, ड्रेन कॉक है वो भी ठीक है, वहाँ पे भी कोई डस्टी नहीं है और कटी फटी भी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसमें क्या होगा आपका जो ड्रम होता है वहाँ पे क्या होता है, जो फ्रंट लोड में ड्रम होता है वहाँ पे आपको देख लेना कि वहाँ पे तो गंदगी नहीं होती है, वो डायमंड शेप की तरह होता है, उस पर कोई भी आपको चेक कर लेना कि अगर वहाँ होलों में भी गंदगी होगी तो इस वजह से भी आपका पानी आउट नहीं होगा। अगर ये भी ठीक है तो आपको पीसीबी में मतलब सप्लाई चेकआउट कर लेना है, जो ड्रेन मोटर पे जाती है वहाँ पे आपको चेकआउट कर लेना कि ड्रेन मोटर की जो सप्लाई वो प्रॉपर तरीके से निकल रही है या नहीं निकल रही। अगर ऐसा नहीं है कि सप्लाई नहीं जा रही तो वहाँ पर पीसीबी फॉल्ट हो सकती है। तो आपको ये स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error code है IFB top load washing machine में Error code अगर टी ई आता है तो आपको क्या है सबसे पहले चेक कर लेना है कि वॉश मोटर, ठीक है। वॉश मोटर में क्या होता है, जब हम वॉश पे प्रोग्राम सेट करते हैं उस समय क्या होता है जो मोटर होती है हमें राइट एंड लेफ्ट दोनों साइड चलती है। अगर यहाँ पे क्या है मोटर अगर फॉल्टी होती है एक साइड चलती है तो इस कंडीशन में आपका T E error code show होगा। ये टॉप लोड washing machine में होगा, IFB की जो टॉप लोड washing machine होगी उसमें ये फॉल्ट होगा। तो आपको ये चीज़ चेक कर लेना है कि मोटर हमारी जो है स्पीड स्लो नहीं है या फिर हमारी जो मोटर है राइट एंड लेफ्ट दोनों साइड राउंड लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, ये चीज़ आपको चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error code है IFB front load washing machine में अगर एल सेवन सिक्स, ठीक है, L one seven six error code show होता है, ये front load washing machine में होगा, ठीक है। ध्यान रखना आपको ये Error code जो शो होगा एल वन सेवन सिक्स ये front load washing machine में होगा। तो यहाँ पे क्या है वोल्टेज प्रॉब्लम होगी, यहाँ पे भी अगर 220 से 230 वोल्टेज नहीं आ रहे हैं तो ये दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो आपको क्या है हो सकता है मशीन चलती हो उसके बाद क्या है बाद में वहाँ फ्लक्चुएशन हो या फिर वोल्टेज अप डाउन की प्रॉब्लम हो। तो सबसे पहले क्या है आपको मेन जहाँ से हम पावर सप्लाई देते हैं वहाँ पे हमें चेकआउट कर लेना चाहिए कि वहाँ से 220 से 230 वोल्टेज हमें प्रॉपर तरीके से मिल रहे हैं या फिर नहीं मिल रहे हैं। फिर आपको क्या है वहाँ पे अगर वहाँ से मिलते हैं तो आपको क्या है जो पीसीबी होती है जहाँ पे हम 220 सप्लाई देते हैं वहाँ पे भी आपको चेकआउट कर लेना कि वोल्टेज वहाँ पे मतलब और ठीक से हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, या फिर हो सकता है आपकी वायर में भी दिक्कत हो सकती है कि वायर कहीं से कटबटी हो तब भी हिलता है ये वायर, तब दिक्कत हो सकती है ऐसी। तो आपको ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना। और वहाँ पे वायरों में एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो प्लग टॉप लगा होता है वहाँ पे कार्बन नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस वजह से भी क्या होता है वोल्टेज कभी कभी प्रॉपर मिलते हैं कभी कभी नहीं मिलते हैं, कार्बन लगा होता है। ये चीज़ आपको चेकआउट कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है L one seven six error code जो हो रहा है IFB front load में, वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट Error code है IFB top load washing machine में अगर error code U five E R error code show होता है तो वहाँ पे क्या होता है जो डोर लॉक होता है पीछे बैक साइड जो डोर लॉक होता है जो हम डोर उठाते हैं तो वहाँ पे क्या हुआ है आप अभी पिक में देख रहे हैं ये डोर लॉक होता है, ठीक है। अगर ये प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है तो यहाँ पे क्या होता है आपका Error code शो होगा यू फाइव ई आर. तो आपको क्या है इस डोर लॉक को टेस्ट कर लेना ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि ये कभी कभी टूट जाता है या फिर यहाँ पर सप्लाई नहीं मिलती है। तो यहाँ पर दो जैक लगे होते हैं, ठीक है, ये एक सीरीज की तरह वर्क कर रहा था। वहाँ पे क्या है आप जैक हटा के अटैच कर दें दोनों आपस में, तो आप देख सकते हैं ये Error code रिमूव हो जाएगा। तो आपको हाँ आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ वहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो उसकी डोर की है। अगर डोर प्रॉपर तरीके से ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो वहाँ पे आप वायर देख लें, चूहे वगैरह ने वायर वगैरह तो नहीं काट दिया, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error code है IFB top load washing machine में पी आर फाइव, ठीक है। पी आर अगर फाइव Error code शो होता है तो वहाँ पे क्या है, ओवर वाटर फ्लो की प्रॉब्लम होती है। तो वहाँ पे क्या है, आपको सबसे पहले प्रेशर स्विच को चेकआउट करना है, ठीक है। अब प्रेशर स्विच को आप कैसे चेकआउट करेंगे, सबसे पहले आप सुन लें, जो बीच वाला वायर होता है, जो ग्राउंड वायर होता है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, वोल्टेज ये फाइव वोल्ट पे चलता है, तो ये जो प्रेशर स्विच है ये फाइव वोल्ट डीसी पे चलता है, ठीक है, रन करता है। और चाहे इन्वर्टर मॉडल टेक्नोलॉजी की washing machine हो या फिर नॉन इन्वर्टर की हो, जो प्रेस, प्रेशर स्विच है वो वर्क करेगा फाइव वोल्ट डीसी पे, ठीक। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, ये डीसी वोल्ट पे ही चलता है। तो आपको क्या है, बीच में एक नोब रखना है, एक साइड से राइट एंड लेफ्ट, तो वहाँ पे 2.5 वोल्ट डीसी आने चाहिए, ठीक है। आप इस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वहाँ वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। अगर वोल्टेज नहीं आ रहे हैं तो आपकी पीसीबी में फॉल्ट हो सकता है, ठीक है। अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो आपका प्रेशर स्विच फॉल्टी है, ये आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक। आपको क्या है, प्रेशर स्विच को चेकआउट कर लेना है, प्लस इसका जो पाइप होता है वो फट नहीं गया हो वहाँ पे भी चेक कर लेना है। प्रेशर स्विच का जो पाइप होता है वो हट नहीं गया हो, ड्रम से जो अटैच होता है इसको भी आपको चेक कर लेना है। तो और वहाँ पे क्या है, जो प्रेशर स्विच में हम जैक अटैच करते हैं जहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे क्या है, कार्बन बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो आपको उस कार्बन को भी रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको जो टॉप है, जो प्लग है, उसको लगाना है, प्रेशर स्विच में अटैच करना है, तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारी चीज़ ठीक है तो उसके बाद क्या है, आपका प्रेशर स्विच में ही फॉल्ट है, आप उसको रिप्लेस कर दें, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error code है IFB front load washing machine में अगर ई सिक्स का Error code शो होता है तो वहाँ पे क्या होता है, वाटर नॉट ड्रेनिंग, ठीक है। अगर पानी वहाँ पे ड्रेन नहीं हो रहा है तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो ये होगी कि आपका जो ड्रेन कॉक है वहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी होगी, इसी वजह से वहाँ पे मतलब गंदगी होगी तो पानी आउट नहीं होगा। तो आपको क्या है, पहले ड्रेन कॉक को देख लेना, उसके बाद जो ड्रेन मोटर लगी होती है उसके जस्ट जिसे खींचते हैं, मतलब जब स्पिन मोड पर जाती है तो ड्रेन मोटर खींचती है, तो आपको ड्रेन मोटर को भी चेकआउट कर लेना कि वहाँ पे ड्रेन मोटर प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है या नहीं कर रही, क्योंकि जाम हो जाती है, वो भी ख़राब हो जाती है, इस वजह से तो वो काम नहीं करती है। तो ये Error code ई सिक्स का Error code शो होता है। वहाँ पे पीसीबी भी चेक कर लेना कि पीसीबी सप्लाई आउट कर रही है ड्रेन मोटर तक या नहीं। तो ये चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट Error code है IFB front load washing machine में अगर ई टू का Error code शो होता है तो वहाँ पे क्या होता है, नो वाटर फिलिंग, ठीक है। वहाँ पे क्या है, मशीन जो होती है मतलब पानी लेती है तो पानी वहाँ पे नहीं ले रही है, तो क्या क्या रीज़न हो सकते हैं उसके। सबसे पहले आपको मतलब चेक कर लेना कि वहाँ पे हम जहाँ से मतलब जो टैब है वो ऑन है या नहीं, जो मतलब टंकी है वहाँ से आपको देख लेना कि वो ऑन है या नहीं। अगर वो ऑन नहीं होगी तब भी ई टू का Error code शो होगा। प्लस आपको जो फिल्टर दिख रहा है इस समय, जहाँ पे फिल्टर लिखा है वो फिल्टर को आपको देख लेना कि बहुत ज़्यादा डस्टी नहीं है। अगर डस्टी होगा तो ये भी पानी अंदर नहीं जाएगा क्योंकि गंदगी की वजह से पानी रुकेगा। तो आपको इस फिल्टर को निकालना है। इसके बाद क्या करना है, आपको इसको साफ़ करना है, अच्छे से वॉश कर देना, दोबारा लगा देना, ठीक है।
तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। प्लस आपको जो मोटर है, इनलेट वॉल है, यहाँ पे आपको इसको भी चेक कर लेना कि ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर ये काम कर रहा है तो आपको वहाँ पे देख लेना है कि सप्लाई, ठीक है, सप्लाई का आपको ध्यान रखना है कि सप्लाई वहाँ तक आ रही है नहीं आ रही है। अगर इन्वर्टर मॉडल ये इनलेट वॉल होगा तो वहाँ पे 12 वोल्ट पे ये वर्क करता है। अगर ये जो वॉल है inlet valve non inverter washing machine होगी तो वहाँ पे 220 वोल्ट आएंगे, ठीक है। अगर नॉन इन्वर्टर है तो 220, अगर इन्वर्टर मॉडल है तो वहाँ पे 12 वोल्ट पे ये डीसी पे वर्क करता है। तो आपको वहाँ पे चेक कर लेना। और इसके ऊपर एक स्टिकर लगा होता है, वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन लिखी होती है, वहाँ पे पहले आप उसको देख लें, फिर उसी के हिसाब से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ आपको चेक कर लेना। हो सकता है वायर कटा हो या फिर पीसीबी में फॉल्ट हो सकता है अगर सप्लाई नहीं आउट कर रही। प्लस अगर पानी मतलब नहीं आ रहा है तो वहाँ पे एक चीज़ का आपको और ध्यान रखना है। यहाँ पे एक चीज़ ये तो है कि हाँ इनलेट वॉल में फॉल्ट हो सकता है या फिल्टर में फॉल्ट हो सकता है। इनलेट वॉल है वहाँ पे भी आपको चेक कर लेना और फिल्टर भी चेक कर लेना और टैब मतलब जो है सबसे पहले आपको टैब ऑन करना है। अब बाद में ये सारी चीज़ मतलब एकदम ओके है, पीसीबी सप्लाई ओके है और सब कुछ ठीक है। लास्ट में दिक्कत आती है कि हो सकता है इसका प्रेशर स्विच ही फॉल्ट हो, ठीक है। प्रेशर स्विच मतलब वाटर लेवल को सेंस ही नहीं करता हो या फिर वाटर लेवल उसने ऑलरेडी सेंस कर लिया, वो पानी नहीं ले रहा है। तो इस कंडीशन में आपको प्रेशर स्विच को भी चेकआउट कर लेना कि वहाँ पे डीसी वोल्ट पे ये प्रेशर स्विच वर्क करता है। 2.5 वोल्ट आएंगे, ए, मतलब बीच में अगर आप वोल्टेज चेक करेंगे, जैसे कि मैंने अभी पहले बताया था कि मिडिल वायर पर रखें, फिर राइट एंड लेफ्ट 2.5 वोल्ट डीसी आएंगे। तो आपको स्टेप बाय स्टेप ये भी चेक कर लेना है। प्लस इसका जो प्रेशर स्विच है उसको मतलब पाइप भी चेक कर लेना कि ड्रम से अटैच है या नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, या फिर पीसीबी सप्लाई आउट कर रही है या नहीं कर रही है, ये भी चीज़ आपको चेक कर लेना है। तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आपको अगर एक परसेंट भी इन्फॉर्मेशन मतलब ये वीडियो लगी है, अगर आपने कुछ सीखा हो तो वीडियो को यार लाइक कर दो, अगर चैनल पर न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.